पिर से स्वागत है एडवान्स क्लस्सेस के इस डिजिटल मंच पर मैं एमपे करने आपका फिर से स्वागत करता हूं दोस्तों हम बात करेते संदी की और संदी में हमने बात किती दीरक संदी की दिर्ग संदी की जब हम बात करें ते दिर्ग संदी में देखिए मैंने आपको नास्ता भी दिया था कि जो आपने इसकिन सोट ले लिया होगा दोस्तो ये भी आप इसके सोट ले लिजिए पिर हम बात करेंगे किसकी जो हमारी आज की संदी है जो आज की संदी कौन से दोस्तो आज की हमारी संदी है कौन सी गुण संदी है दोस्तो गुण संदी क्या कहती है ध्यान से देखना गुण संदी ये कहती है कि प्रतम सब्द का अंतिम वन क्या हो दोस्तों अ या आ द्यान से देखना प्रतम सब्द का अंतिम वन क्या हो या आ तता दीत ये सब्द का पहला वन क्या हो या ये तो इनके मिलने से जो बनेगा वो क्या बनेगा ए बनेगा तता ये प्रतम सब्द का अंतिम वन क्या है अ या आ है तता दीत ये स सब्सक्राइब का पहला वन क्या है उ या उ है तो इनके मिलने से जो बनेगा वो क्या बनेगा ओ बनेगा और ऐसे ही यहां पर इन दोनों के मिलने से जो बनेगा वो क्या बनेगा दोस्तो और बनेगा तो ये तीन नियम है किसमे गुण संदी में की प्रतम सब्द के अंतिमण की या मैं परिवासा की भी यदि बात करूँ तो यही है कि प्रतम सब्द के अंतिमण की दोनी क्या हो या आ हो तो दीतिय किसम हो जाएगा दोस्तों ए वो और में इसका क्या हो जाएगा परिवर्तन हो जाएगा देखिए तो यहां हम बात करते हैं पहले नियम की किसकी दोस्तों पहला नियम यही क्या कहता है हमारा पहला नियम कि यदि आ या आ के बाद क्या ए या ए है तो इसका परिवर्तन किसम हो हो जायगा देखर किसे जिसे भारता दन इंदू यहां पर क्या है दोस्तों यह आuito ौई और यहां यहां बीयर क्या है रहे जब और विका मिलन होगा तो इनके मिलने से क्या बनना है अब देखिए जैसे अ यहां से निकलता है तो यहां क्या बच जाएगा यहां पर आदात बच जाएगा अ और इमिले और इनके मिलने से क्या परिणाम प्राप्त हो रहा है में अ प्राप्त हो और यहां पर क्या है इ अ और इ मिले बताओ सब्द क्या बन गया हमारा दोस्तो परेक्षा बन गया क्या बन गया परेक्षा ऐसे ही राका दन इस आ और इ मिले और मिलकर क्या बन गे दोस्तो राकेस बन गे राका यानि क्या होते दोस्तो रात होती और इस यानि क्या होता है बटाएं कोने चंद्रमा चले रमादन इस यहां पर रमादन इस यहां पर आ है और यहां भी क्या है यह इस.? वीवाय इतर्फ ट्र देखें इस खो Pack लीजिये विवा इत्तर जैसे मान लिजे मैंने यहाँ पर आपको लिखा क्या विवा इत्तर देखे क्या सब्द बनता है विवा इत्तर यह लिखा मैंने यहाँ पर क्या मैंने यहाँ पर लिखा विवा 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 दन इत्तर यानि भीवा से अलग अब देखें इतर यानि क्या होता है दोस्तों अलग होता है अब देखिए यहां पर क्या है दोस्तों हमें क्या मिला हुआ है अ मिला हुआ है जैसे मैंने यहां से क्या निकाला अ निकाला ठीक है और यहां से क्या निकाला जैसे मैंने यहां से छोटी E निकाली तो यहां पर बताइए क्या बच जाएगी यहां छोटी E अब यहां पर A और E मिले और मिलकर इनके मिलने से क्या बनेगा दोस्तों ए एडी वाला बन जाएगा यहां से जैसे यहां पर यह बना अब यहां से क्या निकलेगा अ जैसे यहां से निकला तो बताईए यहां तो क्या बच गया हः और हः कौन सा आदा विवा विवा का जो ह है अन्तिम गण है वो क्या है दोस्तों अभी तक वेंजरी ही है क्योंकि उसमें से क्या निकल चुका है स्वर निकल चुका है अब इन दोनों का मेल हुआ और मेल से हमें क्या प्राप्त होगा अब ए की क्या लग जाएंगी यहां पर मात्रा जैसे मैंने यहां पर मात्रा लगई यह वर्ड पूरा हो गया यहां से निकल जाएगा बताईए सब्द क्या बन गया दोस्तों मारा वेवा इत्तर तो यहां पर यह पैचान किसके पहले मियम की एसे यहां पर गुडा का अधन इस गुडा का अधन इसको भी देख लीजिए गुडा का दन इस, दोस्तों गुडा का अर्थ होता है क्या रात होता है, गुडा का अर्थ क्या होता है, नींद होता है, सोरी, क्या होते है गुडा का अर्थ है, नींद होता है, देखिए, गुडा का, गुडा का, गुडा का, दन इस, गुडा का धन 29 यहां पर क्या है आ है और यहां पर क्या है बड़ी ए है देखिए आ और बड़ी जब मिलेंगे तो इनके मिलने से क्या बनना है दोस्तों यह वाला बनना ए ठीके चोटा यह यानि एड Originally आ यहां से निकलेगा तो बताईए यहां पर तो केवल यही बचा ना ग नद ऑदा जाएगा, एक ही, क्या लगा दी, मैंने यहां पर मातरा, यह यहां से निकल यहां से निकल यहां, निकल विशा नहया है, गुडा केस तो ध्यानकना गुडा केस जिसने निंद पर विजे प्राप्त कर ली हो तो ये प्रेवाची एक तो बगवान सिव को किसको दोस्तो बगवान सिव को भी क्या कहा जाता है गुडा केस कहा जाता है और अर्जुन को भी का कहा जाता है गुडा केस कहा जाता है तो ध नियम क्या कहता है कि प्रतम सब्द के अंतिम वन की दोनी क्या हो तता दीतिये सब्द का पहला वन क्या हो उ या उ हो तो इनके मिलने से क्या बनेगा ओ बनेगा ठीके जैसे अती से अधर उकती देखे दोस्तो अती सहे अती क्या है दोस्तो उपसर गहे और सहे और यहां पर क्य अब देखे तीक है, अब देखना अब यहां पर जो यह है इसमें क्या मिलाक हूआ यहां पर क्या है उ और उ के मिलन से क्या बनेगा दोस्तो ओ बनेगा ओ जैसे ही बना यहां से अब देखे यह में से क्या निकलेगा और निकलते ही यहां बचा क्या अतिश यह कौन सा आदा दोनों मिले और मिलकर इसकी क्या लग जाएगी मात्रा और वो यहां से निकल गया बताओ शब्द क्या बनेगा अतिश य योगति कहलाता है तो ध्याम रखना दोस्तों आपका जो वर्ण है यो सब्द है कौन सा अतिस्योगति है कि इस रूप में ज्यादा प्रचलित है किस रूप में दोस्तों इस रूप में ज्यादा जो प्रचलित है कौन सा अतिस्योगति जो क्या है दोस्तों क्या है दोस्तों क अतिस्योक्ति कैसे हैगा दोस्तो अतिस्योक्ति जो अतिस्योक्ति हम लिखते बोलते हैं वो क्या है वो सब्द क्या है वो सब्द गलत है देखिए तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ क्या कि यहाँ पर आप लिख सकते हो क्या कि अतिस्योक्ति यदि अतिस्युक्ति आपको ऐसा नजर आ जाए तो वो शब्द क्या हो जाएगा वो शब्द व्याकरण की दरश्टी से क्या हो जाएगा वतनी की दरश्टी से क्या हो जाएगा कटस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा सही हो जाएगा दलित दन उत्तान यहां क्या है अ और यहां क्या है उ बता अ वर उ मिले क्या बन गए दोस्तों ओ और सब्द बन गया दलितों ने दलितों का उत्थान ऐसे ही यहाँ पर मरन दन उप्रांथ और यहाँ पर क्या है उ और उ मिले बताओ मिलकर क्या बन गए उ और शब्द बन गया कौन सा मरनो प्रांथ चंद्र दन उदे यहाँ क्या है उ और यहाँ भी क्या है उ और और उ मिले मिलकर क्या बन गए दोस्तों और शब्द बन गया कौन सा चंद्रो दे ऐसे ही नवदन उड़ा और उउ मिलकर क्या बन गया दोस्तो और बन गया कौन सा नवड़ा नवड़ा होता है दोस्तो नई नवेली दुलहन को क्या कहा जाता है नवड़ा कहा जाता है जलूर्मी यहाँ पर और यहाँ पर क्या दोस् एसे यहां गंगा और कौन सा दोस्तो ओर्मी क्या बताओ दोस्तो क्या बनगा गंगोर्मी यानि गंगा की लहरे क्या बनगी दोस्तो गंगा की लहरे तो यहां हमने कौन सा नियम देखा दोस्तो दूसरा नियम देखा किसका गुण संदी का बात करते हैं गुण संदी के तीसर नियम क्या कहता है? गुण संदी का ध्यान से देखना दोस्तो Important नियम है यहां से प्रशन आने के chance ज़्यादा है थोड़ा कटिने लगता है यह नियम चले देखिए A और A के बाद क्या हो री हो तो यहां जो परिवर्टन होगा वो क्या होगा दोस्तो अर यानि क्या बनेगा यहाँ पर अर बनेगा किसे और आ मिले और मिलकर क्या बन गया अर बन गया देखे ग्रिश्मदन रितू क्या बनेगा ग्रिश्मर्तू अब देखे मैं इनको बता देता हूँ देखे एकजाम में प्रस्णा आया हुआ है वर्सा वर्सा दन रीतू एकजामे प्रस्ण आया वो कौन सा वर्सा दन रीतू देखे अब ये कैसे बनेगा दोस्तों यहां देखना यहां पर क्या है आ आईए यहां पर क्या है दोस्तों री री है यहां पर अब देखना जब आ और री का मिलन करते है तो उमें प्राप्त क्या होता है और उमें प्राप्त होता है यही प्राप्त होता है अब देखे जैसे आ यहां से निकल गया तो यहां पर क्या बच गया वर्स त्यान रखना यहां इसे गलती करते हैं क्या करते हैं वर्सार्त हो क्या कर देते हैं दोस्तों वर्सार्त हो लेकि अब मिलने के बाद अमें इनकी जगे क्या करना है दोस्तो अर अरम यहां पर जोड़ेंगे अब देखना जैसे यह वाला अ यहां मिला यह क्या हो गया दोस्तो पूरा शह हो गया क्योंकि अर जोड़ना है र क्या है दोस्तो आदा है अब र जो आदा है उसको कहां लिखते है दोस्तों आपको ग्यात होगा एक तो ये वाला रह होता है कौन सा ये वाला रह ये जो रह है दोस्तों ये क्या है पूरा है ठीके और ये वाला जो रह होता है क्या होता है आदा होता है तो ज्यानगना जो आदा रह है वो कहां जाता है प्राए उपर जाता है चले अब री मैं ने यहां से निकल दिया अब यहां से निकला तो यहां क्या बच गया दोस्तो तू बच गया अब मैं र को कहां चड़ा दूगा यहीं चड़ा दूगा क्योंकि इससे पहले क्या होगा दोस्तो इसका उच्चारण होगा यानि र का जिससे पहले उच्चारण होगा र उसी के उपर चड़ जाएगा ठीके ध्यान रखना बिल्कुल तो यहां सब्द बना अमारा कौन सा वर्सर तू क्या बना दोस्तो वर्सर तू ना की वर्सार तू आपको कभी-कभी देखने को मिल जाए क्या वर्सार तू तो वर्सार तू जो सब्द होता है वो व्यात अमारी वर्तन है और यहां क्या है डी और री का मिलन हो गया क्या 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 अर बन गया जैसे यहां से निकला का से निकलेगा यहां से निकलेगा यहां री से निकलेगा और इनकी जिगह क्या निकलेगा दी और निकलते क्या बन गया अर बन गया अब यहां जैसे अर जुड़ेगा अर जुड़ते यहां यह इसमें जुड़ते सीत यह पूरा हो गया रव आदा है तो आमने उप़र चड़ा दिया बताओ क्या बन गया सीतर तू ऐसे ही महादन रिशी क्या बन गया दोस दोस्तो उत्मन बन गया उत्तम धन रिन देखिए इसको भी जैसे ये उत्तम है उत्तम और ये क्या होगा रिन उत्तम धन रिन देखिए यहां क्या है और यहां क्या है री क्या है दोस्तो यहां पर री है अब और जब री का मिलन होता है अब जब री का मिलन होता है तो क्या बनता है अर बनता है ठीके अब देखना ध्यान से जैसे यहां से क्या निकला अ निकला अ निकलते हैं यहां क्या बच गया उत्तम क्या बच गया दोस्तों उत्तम कहां चड़ाएंगे दोस्तों किसके ओपर नाकियों पर हम रखो चड़ा देंगे और यहां सब्द बन गया हमारा कौन सा उत्माइन बन गया वर्सार तुम करी चुके महादन रिन महन ऐसे यह बन जाएगा महादन रिन बताओं यहां से क्या निकलेगा आ निकलेगा यहां से क्या निकलेगी री और जैसे री निकली यहां क्या बच गया है और यह क्या बन गया दोस्तों मारा इन दोन उसे परिवर्टन से अर बन गया जिसे इसमें हमें मिला यह क्या हो गया पूरा और यहां क्या बचका दोस्तों और ना के ओपर क्या चड़ा दिया मैंने री चड़ा दिया देखे तो यहां अमने बात कि किसकी गुंड संदी की गुंड संदी के अमने तीनो नियम पड़े क्या पड़े दोस्तों गुंड संद या आ के बाद या आ के बाद क्या है या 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 आए तो क्या हो जाएगा दूसरा निये में कहता है कि प्रतम सब्द के अंतिम वर्ण की दोनी क्या हो प्रतम सब्द के अंतिम वर्ण की दोनी क्या हो दोस्तो या आ हो तता दीतिय सब्द का पहला वर्ण क्या हो उ या उ हो तो उनके मिलने से क्या बनेगा ओ बनेगा और यदि तीसरा निमेदी परतम सब्द के अंतिम वर्ण की दोनी क्या हो या आ हो तता दीतिय सब्द का पहला वर्ण क्या हो री हो तो इनके मिलने से जो बनेगा, वो क्या बनेगा दोस्तो, वो अर बनेगा, क्या बनेगा, अर बनेगा, देखिए अब तीनो नियम को हम एक साथ देख लेते हैं पहचान देखना ध्यान से कि जो गुण संदी है एक तो हमने दिर्ग संदी में क्या देखा था आ, ई, और उ गुण संदी में दोस्तो एक तो आपको कौन से मातरा दिखेगी एक तो आपको ये वाली मातरा दिख जाएगी किसकी एकी एक पहचान एक ओकी मातरा कैसे दोस्तो ऐसे ठीके ये पहला नियम है दूसरा नियम जो तीसरा नियम है उसको ध्यान से देखना तीसरे नियम में आपको प्राए तू के उपर क्या दिख जाएगा रह या पिर न के ऊपर क्या दिख जाएगा रह या पिर शी के ऊपर क्या दिख जाएगा दोस्तो रह यह तीन पहचान है किसकी तीसरे नियम की तो तू के ऊपर हमने रह देखा देखे तू के ऊपर रह है न के उपर हमने र देखा और शी के उपर भी हमने क्या देखा दोस्तो र देखा तो ये गुण संदी के हमने तीन इयम यहाँ पर पड़े चलते हैं आगे गुण संदी के अपवाद अब यहां बात करेंगे गुण संदी के अपवाद की तो देखना दुक दन रित दुकार्थ दुक के सेर से चिदर यह क्या कहलेगा दोस्तों हमारा दुक सेर से चिदर दुक से सोरी यह गलत लिकाए में आ गया चले यहां पर बात करें सुक दन रि अक्स दन वी ने यह दी संधी विछेद करें तो क्या बनेगा अक्स दन वी ने तो आपसर होऊचा जाता तो यहां पर क्या बच गया दोस्तो अक्ष आदा अव और उ मिले बताओ मिलने से क्या बनेगा उ बनेगा नियम तो यही कहता है गुण संदी का तो यहां क्या बन गया अक्षो उ अना उ गया अब यहां पर ई और दोस्तो ध्यान रखना यहां बनेगा क्या इनी और देखना अब ये नियम से नहीं बन रहा है, बताओं इसमें मातराई कितनी आती है, दो, और इसलिए ये गुण संदी का क्या है, अपवाद है, और व्रदी संदी का क्या है, उदारण है, तो ध्यान रखना, अब इस समस्यार की यहां पर न केसे आया, न का न केसे हुआ, तो ये संदी का नियम में, वो कहते हैं कि ये री र और श, री र श से पहले, या पि री र स, सोरी, री र स के बाद क्या है, न वर्ण आए, ज्यान रखना, री र स के बाद क्या है, न वर्ण आए, तो न का परिवर्तन किसमें हो जाता है, न में हो जाता है किवल सुद्ध सब्दो किसमें दोस्तों सुद सब्दों में जिसे रामदन ऐन क्या बनेगा रामा है अब यहां भी देखिए कि यहाँ पर इन मेंनेश Τर्फ तो बताओं किस से मिलकर बनाए कर और श से मिलकर बना है इसलिए यहाँ पर न का क्या हो गया न हो गया ठीक है चले यहाँ पर बात करते हैं प्रयादन उड़ अब यहाँ भी देखना दोस्तों क्या बनेगा प्रोड बनेगा क्योंकि यहाँ भी और यहाँ पर ऊ बनना चाहिए यानि एक ही मात्रा आनी चाहिए लेकिन यहाँ पर म बन जाएगा दोस्तो प्रोह यानि उतकश्ट त्रीक प्रकिष्ट त्रीक सोधन इर क्या बनेगा दोस्तो श्यूर और यहाँ पर सोधन इरी नहीं क्या बन जाएगा तो इस गुण संदी के क्या है दोस्तो अपवाद है किसके अपवाद है तो यहाँ पर हमने बात की किसकी ग